नमस्कार दोस्तों, मैं doctor Amit Aggarwal, specialise in joint replacement and arthroscopy and sports injuries, Narayana hospital Jaipur से। आज हम बात करना चाह रहे हैं सबसे Common Sports Injury जो ACL ligament होता है अपना घुटने का, उसके टूटने के बारे में और उसके ऑपरेशन के बाद में हम क्या प्रोटोकॉल फॉलो करना है, कैसे Rehabilitation करना है। आजकल स्पोर्ट्स इंजरी बहुत बढ़ गई हैं क्योंकि स्पोर्ट्स बहुत ज़्यादा खेलने जाने लग गए हैं, जिसमें नी इंजरी, घुटने की चोट सबसे ज़्यादा कॉमन है और उसमें भी ACL ligament सबसे ज़्यादा कॉमन है। ACL ligament क्या होता है? ACL ligament अपने घुटने के अंदर का लिगामेंट है जो आगे की तरफ होता है। घुटने में अपने दो लिगामेंट अंदर होते हैं, दो लिगामेंट बाहर होते हैं और अंदर के आगे वाले लिगामेंट को हम ACL बोलते हैं। ACL ligament सबसे कॉमन है जो टूटता है। इसका आजकल दूरबीन से ऑपरेशन होता है। हम पेशेंट की ही मसल निकाल के उसका लिगामेंट बनाते हैं और उसको दूरबीन से घुटने के अंदर फिक्स करते हैं। अब ऑपरेशन के बाद में पेशेंट को अगले दिन से ही हम knee brace के साथ, walker के साथ चलाना शुरू कर सकते हैं। पेशेंट को तीन हफ्ते तक लगभग वो knee brace पहननी पड़ती है। तीन हफ्ते के बाद में हम उसकी knee brace शॉर्ट कर देते हैं जो लगभग एक महीने तक पहननी पड़ती है। पेशेंट की जो घुटने की हरकत है हम अगले दिन से स्टार्ट कर देते हैं और लगभग एक महीने के अंदर पेशेंट का पूरा घुटना मुड़ने लग जाता है। स्पोर्ट्स खेलने के लिए पेशेंट को लगभग छः से नौ महीने का टाइम लगता है। इन छः महीने में हम पेशेंट की recovery physiotherapy के थ्रू करते हैं, जो ग्रेजुअली एक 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 दिन बढ़ते हुए उसकी मूवमेंट और उसकी स्ट्रेंथ पे हम काम करते हैं। तो आजकल जो ACL के लिगामेंट्स ऑपरेशन है वो सर्जरी दूरबीन से होती है और बहुत ही सेफ सर्जरी है। अगर आप लोगों को भी, किसी को भी ACL की इंजरी हुई है या कोई भी स्पोर्ट्स इंजरी हुई है तो आप अपने स्पेशलाइज्ड डॉक्टर से कंसल्ट कर सकते हैं।